अगावी विधान सभा और लोगसभा चुनाओ को लेकर प्रदेश भर में बिगुल बच चुका है महीं पर आम आदमी पार्टी ने एक बार फिर से प्रदेश सरकार पर उंगली उठाते वे कहा है कि प्रदेश में महलाओं के इस्तती बहत खराब है महीं पर आम आदमी पार्टी के प्रदेश भरवक्ता ने कहा है कि देश में आम आदमी पार्टी सरकार बनते ही महलाओं के उत्थान के लिए कार्य किये जाएंगे पंजाब लोकसभा उपचुनाओ उत्तर प्रदेश निकाई चुनाओ और आम आदमी पाटी की जीत में प्रदेश प्रवक्ता है मंत जोशी ने कहा है कि पंजाब में किये जा रहे आप सरकार की जन हितेशी कारियों को लेकर करनाटक में विपक्ष की जीत और भाशपा दुआरा किये जा रहे है भस्ताचार का यह पूरा पड़ी नाम है आम आदमी पाटी ने आज यह प्रदेश में बट रही महला उत्परण की घटनाओं पर रोश व्यक्त किया है विदित हो कि हाली में इंदोर में एक घटना सामने आयी थी जहाँ पर एक आदमी ने स्कूल जाने सवाली किशोरी को परिशान किया था और जिसके चलते उसने आत्मत्या कर ली थी उसके पालक ने थाने पर फिश शिकायत करी थी लेकिन पुलिस ने इसमें कोई कारवाई नहीं करी थी प्रदेश प्रवक्ता राजी वेद ने बताया कि मध्यपदेश में महलाओं पर अत्याचार लगातार बड़ रहे हैं और सरकार अपराधियों पर कोई कारवाई नहीं कर रही है रास्ट्री महला आयोक के आखलों के अनुसार प्रदेश में महलाओं की स्तती खराब है रास्ट्री अपराद ब्यूरों के अनुसार देश में के मध्यपदेश में भी महला अपराधों में बढ़ोती हो रही है मध्यपदेश में भी नाबालिक और अनुसुचित जाती और ज जनता चाहती है, जनता परिवर्तन चाहती है, ठक गई है वो सापनात और नागनात भाजपा कॉंग्रेस को आज माज माखर के प्रदेश का विकास नहीं हो रहा है, रुका हुआ प्रदेश, महिलाओं की उपर अत्यचार बढ़ रहे हैं, तो जनता तो विकल्प चाहती है और राम आदमी पार्टी उनको एक अच्छा विकल्प देने में सक्षम है, देखे हमारा जो मुद्दे हैं वो सिक्षा स्वास्त रोजगार, जो हमारा मूल मुद्दा है वो तो रहेगा ही, इसके लावा फिर हम लोग कुछ छेतरी समस्याओं की उपर भी बात करेंगे, जैसे मत्पेस में महिलाओं की उपर 24 में लगातार बर्दी हो रही है, अनसुची जाती-जनजाती की उपर 24 के मामले में मत्पेस बहुत तेजी से आगे बढ़ रहा है, नावालिकों के खिलाब दुशकर्म में मत्पेस की पस्थिती बहुत बस्थ हो रही है, शिशु महार की स्थिति बड़ी गंबीर सब्देस्ट बजट में मतप्रेस सरकार ने खुभ स्विकार कि प्रतिवर्ष 5.500,000 विrets भाउजगारों की व्रध्धी हुररी है एक करोड से इससे बड़ी समस्य और क्या हो सकती है तो रोज बेरोजगारों को रोजगार देना हमारी प्रात्मिक्ता है देखें मेहगाई का एक बहुत सीधा सचा फार्मूला है हम चीजें सस्ती कर देंगे नागरी को भुकता की जो वस्तों ना हम उनको सस्ता कर देंगे जैसे दिल्ली में हमने बिजली को सस्ता किया ठीक ना कर लोग बोलते रेवडी बाटते यह रेवडी निया सब जनता की अगर उसी टैक्सम जनता को सुभधाय दे दे तो वस्तों सस्ती कर दे तो और क्या चाहिए जनता को तो महंगाई का हमारे पास सबसे बढ़िया तोड़ है हम बिजली सस्ती कर देंगे हम सिक्षा स्वस्ती कर देंगे लोगों को रोजगार उपलब्द करा देंगे और क्या जाता है ने शत्रण जी की बाजी फेली जाती है उसी तरह शिवरा सिंग्जी अब शत्रण जी की बाजी में इन महिलाओं को आगरे के उनकी मांग पूरी कर देंगे उनको छे मेने से बरोबर ध्यान नहीं आई थी कि एक माँ अपने छोटे से बच्चों को लेकर वहां बेठ भाजपान सरकार बीटी विए वो विफक्षियों को बुरी तरह से रोत ति हैं उनको परेसान करती उनके साथ में जनता भी परेसान होती तो यह जनता का गुस्ता ने भाजपा को बुरी तरह सहराया है थोड़े दिन पहले बीजेपी के एक मुख्यमंत्री के लड़के यहां पर आये हुए हैं कांग्रेस पार्टी में उन्होंने बोला कि मद्ध्यपदेश में भस्टाचार करेशों 80% है कन्नाटक में तो 40% था पर मद्ध्यपदेश में 80% है तो बस्टाचार का यह का केजरिवाल बहुत जल्दी मद्ध्यपदेश में केजरिवाल नित पार्टी की सरकार बनने जा रही है और हम पूरे 230 सीटों पर चुनाओं लड़के विजब कोई गटबंदन नहीं करेंगे 230 सीटों के लिए हमारे लिए को उमिद्वार हैं और उन्हीं उमिद्वार से हम जीत के सरकार बनने जा रहे हैं देखिए जो केंद्र की भाजपा सरकार है वो लोगों को भी परिसान करती है विपक्षी दलों को भी परिसान करती है यह जो कन्नाटक में जीत हुई है यह जनता की जीत है जनता इनकी नीतियों से परिसान है इसलिए जनता ने वहाँ पर ब बस्टचार का रेशो वो 80% है तो मद्यपदेश भी बस्टचार का गड़ बन चुका है मद्यपदेश में भी कांग्रेस और बीजेपी की नीतियों से आमजंता परिशान है और आम जंता आमध्मी पार्टी के रूप में एक राजनीतिक विकल्प के रूप में देख रही है आमध्मी पार्टी की सरकार बनाने जारी है आज के जो चुनाव पढ़नाम आए वो बड़े आमध्मी पार्टी के लिए बड़े उस्सा जनक है जालंदर में सुसील कुमार रिंकू जो आपके लोकसभा पत्त्यासी है वो बड़े अच्छे बहुमत से जीते हैं इसी पकार यूपी में भी हमारा खाता खुला है कोसम भी नगर पंचायत में हम विजय हुए हैं तो यूपी में हमारा खाता खुल गया है जालंदर में खुल गया है और कन्नाटक में बीजेपी की बुरी तरह से हार हुई है यह हार सीधा रिजल्ट दे रही है कि बीजेपी से लोग परिशान है, मद्द पदेश में भी बीजेपी के सरकार को आम अदमी पार्टी हराने जारी है